आज मैं अपना नया चैनल चल दाने जा रहा हूं जिसका नाम है कैरी गिल द व्लॉगर आपके साथ नीचे में लिंक भी शेयर कर दूंगा उसका बेसिकली बैठे-बैठे ध्यान आया कुछ 4-5 महिने पहले की हम भी क्यूनर टूरिंग करें तो उस पॉंट और व्यू से सबस सुपरनोबा मॉडल है तो क्रूजर बाइक सीरीज में आती है तो एक-दो वैसे हम टूरिंग कर भी चुके नियरबाइब प्रेसिस पे लेकिन अब उसको कुछ हमें कामियां लगी थोड़ा हम पहीं जा रहे थे तो एंटेटेंटमेंट का भी लगा कि कमीज हमें लगी ड् कर्वाए कैसे कैसे चेंजिस कर वाई है तो देखते हैं आपको भी दिखाते हैं तो चलिए आपको बाइक के दर्खशन करवाते हैं झाल झाल हमने शेसरीजिस को लगाई है उसके बारे में फ़ोड़ी जानकारी दूँगा हमने यह एक कवर लगाया है जो सेफ्टी के लिए है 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 कि एंडल बार पर उसके बाद जो हमने इक दिशन किया है हमने ये जो हंट में आते हैं रबर के बूट्स यह डालें कि स्के फार्बियों को कवर किया उसके लावा अगर हम हम हैड्लम्ड की बात करें थो से उपर भी हमने यह एक ग्रिल लगा है तो यह हमने दोनों तरफ मोटसेकल के लगाई है तो इसकी अपनी लाइट है वो उतना रात को नहीं कवर कर पाती बट इनके साथ यह है कि आपका जैसे आप दिन में घूम रहे हैं वैसे आपको रोशन देती हैं अपार्ट फॉर्म दिस यह हमने इसके अंदर और भी छोट टोटी चीजें हैं जैसे यह ऑईल का जो स्टोरेज है उसके उपर के लगा दिया यह ब्रेकिंग की सेफटी के लिए एक कवर लगा दिया तो बाकी हमने अपनी अपनी सारेंसर पाइप के उपर भी केसिंग करवाई है हीट रिजिस्टेंट की सो दाट जो मेरे यह स्पीकर बाद ने कर आपके इसमें लगवाई है जो हमारा सबसे पहले मुटा थह वह tha की स्टोरेज तो यह हमने जो आपको धर पैनि लगाए हैं कि इस टोनों 17 बाद नियूंत यह शैट के पैनियर्ज हैं यह देखिए आप काफी स्टोडेज हैं के अंदर यह बेसिकली मेरे पास जब आये थे तो यह ग्रेशेड में आये थे जो स्टैंडर ग्रेशेड होता है तो हमने इसको बॉडी कलर पेंट करवाया और खोड़ा सा डेकोरेट किया तो यह इस शेप में और रूप में दिख रहे हैं आपको जो अभी आप देख रहे हैं उसके लावा यह हमारा पिछे शैट का लगाई से यह हैलमेट केस भी आप कह सकते हैं या समान भी रख सकते हैं यह 46 लीटर का है तो आप यह देख लिए 46 लीटर प्लस 23 लीटर प्लस 23 लीटर और इसके लावा जो हमने इसके अंदर चेंजिस की हैं यह पीछे मैंने स्ट्रो ब्लेट्स लगाई हैं अभी आपको चला के दिखाएंगे इनको भी तो यह बेसिकली अगर फॉक जादा हो य करते हैं तो step by step आपको और भी इसकी चीज़े दिखाती है चलिए अब इसको start करते हैं मुप साइकल को देखते हैं आपको इसके फीचर दिखाते हैं तो यह हमारा बाइक का स्टार्ट होने जा रहा हुआ हुआ कि सबसे पहले तो इसमें जो मैंने आपको भी आप से जिक्र किया तो यह रात के टाइम भी आपको दिखाएंगे चला के तो यह बाइक के आगे जो हमने लगवाया है एक तो यह आपकी lights दिख रही हैं आपको जो fog lamps कहते हैं यह इसको आप LED lights भी कहते हैं और इसके लावा जो speakers है उनके अंदर speakers कहते हैं इनके अंदर DRL भी है जो fitted है मै मैं अभी अपने किसी साथी को कहूंगा कि वो इसके ऊपर on करके दिखाएं इनमें इंडिगेटर भी है hazard lights भी चलती है तो यह देखिए कुछ इस तरह से तो यह आपका दोनों परपर सॉल्फ करते है hazard light का भी कर रहे है और secondly आपका DLR का भी तो यह एक feature है दूसरा आपको द इसमें इसमें यह जो मैं भी store lights की बात कर रहा था तो इसमें भी यह तीन modes है आप जगा के रख सकते हैं आप इसका mode चेंज कर सकते हैं जनरली मैं यह mode की यूज करता हूं विकाज यह हर टाइम नहीं जगता और फ्रासा flashing भी अच्छी लगती है इसकी और तीसरा mode भी है इसमें यह आपके constant जखते रहेंगे तो यह आपका safety के point of view से बहुत ही बेटर option है जब आप कहीं remote area में drive कर रहे हैं तो अब इसके बाद आपको हम इसके sound system के बारे में बताएंगे विकाज ऐसा तो काफी कुछ लगा हुआ हुआ है छोड़ी छोड़ी चीज है बट जो main important factors है जो राइडिंग के point of view से इसमें additions करवाई गया है तो हम उसकी बात कर करते हैं तो मैं भी आपको music system के बारे में भी दिखाता हूं basically यह जो speakers है काफी loud play करते हैं जब आप राइड कर रहे हैं आपको अलग-लग तरह की आवाजे सुनती है हवा की आवाज आ रही है और आप जब राइव कर रहे हैं और किसम की आवाजे आती है तो यह यहां से आप इसकी quality का पता देख सकते हैं basically इसमें हमने दो speakers लगाए है यह यूस से मंगवाए गए हैं और साथ में इसके amplifier भी लगा हुआ है सुऐ इस अब राइदन्मेंट और साथ में आपको आपको यह पसंदाये होंगे और बाकी यह मेरा पहला व्लॉग है इसमें हमने इस पर पाली वीडियो के लिए तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे इसको और बनाते जाएंगे अभी इसका आपको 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 करें अचान देखाते हैं तो वो कैसा है कि बहुत ही जबदस देखता है तो आपको फिर अभी दूसरें वीडियो में मिलते हैं ओर दिखाते हैं हुआ है जैसे कि मैंने आपको कहा था कि हम रात का व्यू इसका दिखाएंगे रात को कैसा लगता है तो चलिए इसको देखते हैं आपको किजिए यह देखिए इसका नाइट विजयन है अगर मैं इसका आपको फरंड दिखाएंगे कितनी चौशनी हो जाती इसकी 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 बंद कर दिया अब सिर्फ हैटलेक चल दिया है मोटलेकल की देखिए यह पूरा दिन की तरह और से कर देता है तो अब इसके हम दियर व्यू पर चलते हैं जो मैं आपको तका कर रहा हुई तथ है ये देखें किसे स्ट्रो ब्यूइट की ने तो ये आपके जब या प्रे должно कर रहें तो अस टारिम के आपको बहुत लगा है टीघें तो अग्मी में स्पेसली यहीं बहुत लगा होगाaya तो मिलते हैं भाई लोग अगली वीडियो में तब तक के लिए साइन आफ थैंक यू वेरी मुड़ कर दो हुआ झाल स्फटने के लिए साइन नाऊ झाल सुटने कि लिए यू़ेश्माद कर दो हुआ झाल सुटने कि